मस्ते दोस्तों आज 19 फरवरी 2016 है और मैं कोई नॉर्थ इंडिया में नहीं खड़ा हूँ जहां पे आपको लग रहा हो कि ये रोड पे फॉग है मैं खड़ा हूँ मद्यभारत के इंदौर नाम के शेहर में और यहां पे देव गुराडिया नाम की एक जगा है मैं उसके बिल्कुल पास में एक फ्लाइ ओवर है वहां पे खड़ा हूँ मेरे सामने पंजाब धाबा बना हुआ है जिसका मुझे साइन बोड भी क्लियर नहीं दिख रहा है क्योंकि इतना दुवा है यहां पे इसके जस्ट पीछे देव गुराडिया में ट्रेचिंग राउंड है मैं यह जो दो लाइट दिख रही हैं अभी इस पर फोकस करता हूँ क्योंकि रात के टाइम पे धुवे की वज़े से कुछ क्लियर नहीं दिख रहा है मेरा एक ही कंसर ने इस वीडियो को बनाने का कि जो दुवा आ रहा है इससे जितने भी आसपास के एरिया है सिल्वर स्प्रिंग्स हो गया कालंदी मिट टाउन हो गया सारा सिटी हो गया पूरी नेमावा रोड हो गई यहां तक की बिचोली यहां हर जगे इतना धुवा होता है रात को या दिन में पतलब आप बहार विदाउट इनी मास्क गुम भी नहीं सकते हैं हम आज की देट में टेली के पॉलिशन के लिए इतना इतना नाशनल नियूज और इन दौर में आज की देट में बच से बत्तर हुआ जा रहा है यह जीज कोई लोकल अथॉरिटी कोई नेता कोई इस मामले को सीरियसली ने ले रहा है सब अपनी जेब भढने में लगे मेरी खुद की भतीजी उसको अस्तमा की प्रॉबलम हो गई है क्योंकि हम लोग पास में ही रहता है यहां पर और इस बिग इशू आपर रिक्वेस्ट यू तो शेयर दिस वीडियो आज मच पॉसिबल जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इन दौर की जंता जो है वो इस इशू को एक नाशनल लेवल पर लेके आ सके और हम इसको यहां पर बन करा सके आज यह सिटी में आ चुका एरिया या तो इनको ट्रेचिंग राउंड को शिफ्ट करना चाहिए और या फिर इनको correct measurements लेने चाहिए क्योंकि अगर ट्रेचिंग राउंड को सही तरीके से चलाया जाए तो इतना pollution होने का कोई सवाल ही नहीं उठता तो प्लीज दोस्तों इसको जादा से जादा शेयर करें और ताकि ये जित्ते भी नेता लोग अपनी जेब भर रहे हैं इसको गलत तरीके से इस्तमाल करके ये रुके